नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। हम सब गर्मियों में ठंडक का एहसास तो लेना चाहते ही हैं, साथ में ये भी चाहते हैं कि हमारे दांत स्वस्थ रहें। और अगर दांतों के स्वास्थ्य की हम बात करें तो रामबाण का कार्य करता है शीतकारी प्राणायाम। यथा नाम तथा गुणा। पहली चीज़ इसका नाम ही है शीतकारी, यानी ये आपके शरीर के अंदर नेचुरल ठंडक जनरेट करता है, जिससे आपका बीपी कंट्रोल रहता है, आपको मुहासे, पिंपल्स, एकने की समस्या नहीं होती, आंखों में जलन नहीं होती, शरीर के भीतर एसिडिटी, गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम नहीं होती है, उल्टी जैसा आना, जी घबराने की समस्या नहीं होती और दांतों को आपके स्वस्थ रखता है शीतकारी प्राणायाम। कैसे करते हैं इसे आप ध्यान से समझिए और नियमित रूप से इसका अभ्यास कीजिए। हम क्रॉस लेग्ड पोजीशन में बैठ जाते हैं, हाथों को ज्ञान मुद्रा में ले लेते हैं, आंखें बंद और नीचे के दांतों को ऊपर के दांतों से मिला देना, ऐसे गम्स को मिलाएंगे और फिर इसके थ्रू सांस लेना। आपके पूरे जबड़े पर, गम्स पर, मुंह के अंदर आपको कूलिंग सेंसेशन अनुभव होगा, उस पर पूरा ध्यान टिका देंगे। नाक से सांस छोड़ देंगे। दस बार इसका अभ्यास करेंगे, धीरे धीरे से आंखें खोल देंगे। जिन लोगों के दांत खराब हैं, जिनके दांतों में प्रॉब्लम है, वो जब इसका अभ्यास करेंगे तो उन्हें फील होगा कि ये जो इतनी ठंडी हवा मुंह के अंदर जा रही है वो हमारे दांतों में लग रही है। ऐसे में आपको और ज़्यादा दांतों के ध्यान रखने की आवश्यकता है, यानी आप नीम का दातुन ले लीजिए और उसको चबाइए और फिर उससे अपने दांतों को ब्रश कर लीजिए। जैसे आप नॉर्मल ब्रश से करते हैं, ऐसे नीम के दातुन को चबाने के बाद वो ब्रश जैसा ही बन जाता है, उससे अपने दांतों को साफ़ करें और जो रशा अंदर बच जाए उसको भी भीतर ले लें। ऐसा करने से आपको डायबिटीज़ भी नहीं होगी, कसैला, कड़वा कसैला रस भी आपके अंदर जाएगा, आपकी त्वचा दमकने लगेगी, पिंपल्स देखने की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आप स्वस्थ अनुभव करेंगे, आपका ब्लड भी प्योरीफाई होने लगेगा। शीतकारी प्राणायाम का कम से कम दस बार अभ्यास करें। कोशिश करें कि जितने भी आर्टिफिशियल, चाहे वो एयर कंडीशनिंग है, इन सब से बचें और इसका नियमित अभ्यास जब आप करेंगे तो आपके शरीर के अंदर ऑलरेडी नेचुरल कूलिंग्स जनरेट होने लगेंगी, जिसके लाभ आप देखने लगेंगे। पानी खूब पिएं, प्रकृति के साथ समय बिताएं, हमारा कार्यक्रम नियमित रूप से देखते रहें।